हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया है ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल भी ज़रूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ एक और दूसरा चैनल है, अगर आपको स्टॉक मार्केट सीखना है तो फ्री ऑफ कॉस्ट इस चैनल को भी आप लोग चाहो तो सब्सक्राइब करके रख सकते हो। यहाँ पे भी सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को हिट करके ऑल ज़रूर सेलेक्ट करके रख लेना। ये जो दूसरा चैनल है इसका लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। यहाँ पे बात होने वाली है आने वाले नेक्स्ट पाँच दिन बाजार के लिए कैसे रहेंगे। कोई भी बीच में छुट्टी नहीं है, लगातार बाजार यहाँ पे चलने वाला है। बहुत बार मैं रिपीट कर चुका हूँ, जून जुलाई यहाँ पे बिना किसी इंटरप्शन के बाजार चलने वाला है, कोई बीच में पब्लिक हॉलीडे आने वाला नहीं है। बात करेंगे यहाँ पे सबसे पहले बाजार के माहौल के बारे में कि फ़िलहाल का बाजार का माहौल क्या है। तो हर किसी को पता है बाजार में प्रेशर ही ज़्यादा है, बेरिश टाइप का ही माहौल देखने को मिल रहा है। ऊपर जाने के रीजंस बहुत ही लिमिटेड है। इन केस अगर कभी सौ, डेढ़ सौ, दो सौ पॉइंट की अगर जंप आ भी जाती है सो यूजुअली बाजार टिक नहीं पा रहा है। सो हम लोग ज़रूर कह सकते हैं यहाँ पे हम लोगों को बियर्स ज़्यादा ही हावी देखने को मिल रहे हैं as compare to the bulls. And reason भी अगर देखा गया तो उन्हीं के फेवर में हम लोग को ज़्यादा देखने को यहाँ पे मिल रहा है। बट जैसे मैंने कहा, इससे कोई डरने की बात नहीं होती, ये प्लस माइनस वाला जो खेल है वो हमेशा चलता रहता है, कभी बुल्स हावी रहेंगे कभी बेयर्स हावी रहेंगे, ठीक है। सो, जैसे मैंने आप लोगों को बताया, फिलहाल के बाजार के माहौल की बात करें तो प्रेशराइज वाला ही माहौल देखने को मिल रहा है। एंड पूरे दुनिया भर के बाजार की अगर हम लोग बात करें तो ये सिचुएशन हर किसी के लिए बिल्कुल सेम है, क्योंकि रीज़न भी सभी लोगों के लिए बिल्कुल सेम है। पूरी दुनिया यहाँ पे कोविड से रिलेटेड परेशान थी, जैसे इकोनॉमी अनलॉक हो गई तो वॉर का सिचुएशन स्टार्ट हुआ एंड इसके चलते महंगाई कुछ ज़्यादा ही आउट ऑफ कंट्रोल यहाँ पे हो चुकी है। सो इसी के चलते पूरे दुनिया भर के बाजार यहाँ पे परेशान है और हर कोई देश की उनकी सेंट्रल बैंक उस सिचुएशन के साथ डील करने की कोशिश कर रही है। सो चले यहाँ पे अभी हम लोग आ जाते हैं कि इस हफ्ते के कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेंगे। तो देखिए, सबसे पहला टॉपिक ही वापस वही आ रहा है दोस्तों, इन्फ्लेशन, महंगाई। अगर हम लोग हमारे देश की बात करें दोस्तों तो सीपीआई इन्फ्लेशन की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, राइट, उसका भी डेटा अभी हम लोग को यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। हाल ही में ही हम लोगों ने एमपीसी की बैठक देखी, आउटकम देखा, वहाँ पे आरबीआई की अगर हम लोग बात करें तो उन्होंने उनका जो फोरकास्टिंग था पूरे फाइनेंशियल ईयर 23 की अगर मैं बात करूँ, 100 बेसिस पॉइंट, पहले 5.7% का उन्होंने बताया था महंगाई, वो 6.7% उन्होंने यहाँ पे कर दिया, जो कि हम लोग कह सकते हैं कि यहाँ पे आ, मतलब which is over and above its target range of 4%। ये इससे रिलेटेड मैं एक ज़रूर वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा। ये यूजुअली इकोनॉमिक का टाइप है यहाँ पे कि महंगाई मतलब बोलते ना, महंगाई रहना एक अच्छी बात रहती है, बट वो लिमिट में होनी चाहिए। अगर वो कुछ ज़्यादा ही हो गई तो प्रॉब्लम हो जाता है। वैसे तो देखा गया तो हर चीज़ के लिए ये रूल अप्लाई हो जाता है। सो 4% के आसपास ये चीज़ें चल जाती है एंड यूजुअली देखा गया तो प्लस टू एंड माइनस टू भी चल जाता है, बट उसके अगर बियॉन्ड चला जाए तो फिर प्रॉब्लम हो सकती है। जैसे कि अगर 4 में अगर आप प्लस टू करोगे तो 6 आ जाता है एंड 6 तक भी हम लोग बोल सकते हैं समहाउ मैनेज मैनेजेबल रहता है, बट अभी तो 6.7 बता रहा है, खुद आरबीआई बोल रहा है, तो डेफिनेटली हम लोग कह सकते हैं चिंता का विषय है एंड इसके चलते आगे बहुत सारी सिचुएशंस हम लोग को थोड़ी बहुत ख़राब होती हुई देखने को यहाँ पे मिल सकती है।
सो दोस्तों, जैसे कि आप लोगों को पता है मई मंथ यहाँ पे खत्म हो चुका है एंड मई मंथ का हम लोगों को जो मतलब सीपीआई इन्फ्लेशन का जो डेटा रहेगा वो रिलीज होते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। सो नो डाउट जैसे मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताया, ये जो डेटा यहाँ पे सामने आएगा तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा सेंट्रल बैंक के लिए, क्योंकि उनको डिसाइड करना पड़ता है बहुत सारी चीज़ें, रेपो रेट से रिलेटेड एक्शंस यहाँ पे लेने पड़ेंगे। अगस्त में हम लोग को एमपीसी की बैठक देखने को मिलेगी, तब वो डिसाइड करेंगे कि क्या करना है। अगर हम यहाँ पे आप देख सकते हैं, कुछ एक्सपर्ट का ये भी मानना है कि जो बड़े बैंक है, एपेक्स बैंक की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, right, may take the repo rate in 5.5 to 6% range by the December. So इतना रेट मतलब रेपो रेट अगर 5.5 टू 6 के रेंज में आ जाता है तो दोस्तों हम लोग कह सकते हैं बहुत ही सीरियस मैटर बन जाएगा। दिसंबर तक की ये बात की जा रही है, राइट, क्योंकि अगर हम लोग बात करें तो ऐसा हम लोग को बहुत ही पुराने समय में इस तरीके की चीज़ें देखने को मिली थी। मतलब आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि लोगों के लोन्स ईएमआई कितने ज़्यादा महंगा हो सकता है अगर रेपो रेट ही 5.56 तक अगर जाएगा तो। सो डेफिनेटली ये सारी चीज़ें आने वाले फ्यूचर में देखने को मिलेगी। एंड सीपीआई इन्फ्लेशन के डेटा की बात करें तो हम लोग को 13 जून मतलब कल के दिन ही ये चीज़ रिलीज होते हुए देखने को मिलने वाली है। एंड डब्ल्यूपीआई इन्फ्लेशन की बात करें तो 14 जून को ये डेटा हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। सो अगेन कहना चाहूँगा ये डेटा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि इसके चलते बहुत सारे आउटकम हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। इंपोर्ट ड्यूटी से रिलेटेड कोई रेस्ट्रिक्शन लगेगा, क्या रेट हाइक यहाँ पे होगा, कितना हो सकता है, ये पूरा डेटा हम लोग को यहाँ पे पता चलेगा। इससे रिलेटेड ये डेटा रिलीज होगा, उससे रिलेटेड ये अंदाज़ा हम लोग यहाँ पे ड्रॉ करने वाले हैं। देन दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे बात करें second most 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 important point FOMC की बैठक। यस दोस्तों, एफओएमसी की मीटिंग यहाँ पे रहने वाली है। एंड अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, आप लोगों को पता है दो दिन की ये मीटिंग यहाँ पे रहेगी। इसी हफ्ते की बात करें 14 टू 15 जून ये शेड्यूल्ड है यहाँ पे। एंड uh, आप सभी लोगों को पता है ये बहुत ही ज़्यादा क्रूशल रहने वाली है मीटिंग एंड इससे रिलेटेड जो आउटकम रहेगा वो भी बहुत ही ज़्यादा क्रूशल यहाँ पे रहने वाला है। रीज़न हर किसी को पता है, बच्चे बच्चे को पता है कि अमेरिका में जो इन्फ्लेशन है 8.6% तक जाते हुए देखने को मिल रहा है। मतलब 1981 में इस तरीके की हालत देखने को मिली थी। 40 साल का रिकॉर्ड ब्रेक हुआ है वहाँ पे एंड ये रिकॉर्ड मतलब अच्छी वाली बात नहीं है। सो इन्फ्लेशन इतना ज़्यादा बढ़ चुका है। यस, मैं ये हमेशा रिपीट करूँगा, अभी दो आई का डिफरेंस, एक आई बहुत आगे निकल चुका है इन्फ्लेशन और दूसरा इंटरेस्ट रेट इतना नीचे है कि दो आई का गैप इतना ज़्यादा होना नहीं चाहिए, वरना बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फ्यूचर में देखने को मिल सकता है। सो डेफिनेटली हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं दोस्तों कि एक ही ऑप्शन है अभी इस चीज़ को कंट्रोल करने के लिए, ये जो दूसरा आय है मतलब इंटरेस्ट रेट बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से उनको बढ़ाना पड़ेगा, मल्टीपल टाइम्स बढ़ाना पड़ेगा, तभी जाके हम लोग कह सकते हैं कि जो इन्फ्लेशन है वो ऊपरी स्तर से नीचे आते हुए देखने को मिलेगा। सो बहुत ही टफ सिचुएशन से अमेरिकन बाजार यहाँ पे जाने वाला है। एंड अमेरिका अगर देखा गया तो दुनिया की स्ट्रॉन्गेस्ट इकोनॉमी है, राइट। अगर वहाँ के अगर कुछ हो जाता है तो नो डाउट उसका इम्पैक्ट पूरे दुनिया भर के बाजार पे होगा, जिसमें हमारा इंडिया भी आता है। सो डेफिनेटली यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं एफओएमसी की बैठक ये बहुत ही ज़्यादा क्रूशल होने वाली है। बट जैसे मैंने आप लोगों को बताई, ये ऑलरेडी अभी एक्सपेक्टेड है, हर किसी को पता है। इनफैक्ट इन्फ्लेशन का डेटा ही जब रिलीज हुआ ना तभी अमेरिकन बाजार गिरना स्टार्ट हो गया, क्योंकि अभी हर किसी को पता है कि यहाँ पे रेट हाइक बहुत बड़ा होगा, छोटा मोटा रेट हाइक करके कुछ फ़ायदा नहीं, राइट। सो यहाँ पे ऑलरेडी सब कुछ यहाँ पे मेंटली प्रिपेयर हो चुके हैं।
प्लस अगर हम लोग बाकी चीज़ की बात करें जैसे कि इक्विटी के साथ साथ बॉन्ड यील्ड की बात करें तो वो भी आप देख सकते हैं थ्री परसेंट तक जाते हुए देखने को मिल रहा है। देन डॉलर इंडेक्स की बात करें तो वो हंड्रेड प्लस था ही, वन जीरो फोर तक जाते हुए देखने को मिल रहा है। ये सारा चीज़ें की अगर हम लोग बात करें जो आउटकम है वो बिल्कुल भी अच्छा यहाँ पे आउटकम दिखाता नहीं है। प्लस अगर हम लोग बात करें तो मिस्टर पॉवेल उनकी जो कमेंट्री रहेगी वो भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी कि वो यहाँ पे क्या बोलने वाले, क्योंकि इससे भी हमें अंदाज़ा चलेगा कि आने वाले समय में फेडरल रिजर्व यहाँ पे कितनी बार रेट हाइक यहाँ पे कर सकता है। बहुत ज़्यादा होंगे ये हर किसी को पता है, बट फिर भी एक फॉर्मेलिटी के तौर के ऊपर उनकी कमेंट्री हर कोई यहाँ पे फोकस में रखने वाला है। देन दोस्तों अगर हम लोग तीसरे इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात करें तो नो डाउट ऑयल के प्राइसेस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिलहाल क्रूड ऑयल 120 डॉलर प्रति बैरल हम लोगों को जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। एंड आरबीआई ने जो अजम्पशन किया था वो 105 के आसपास किया था, उसके ऊपर ही यहाँ पे चल रहा है। सो नो डाउट यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं इसके चलते भी इंडिया को ज़्यादा दिक्कतें होने वाली है, बिकॉज हम लोग आप सभी लोगों को पता है नेट ऑयल इंपोर्टर है। सो, हमारा जो इंपोर्ट बिल रहता है वो बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे बढ़ सकता है, इसके कारण बढ़ सकता है नहीं बढ़ेगा ही, हर किसी को यहाँ पे पता है। सो ज़रूर इसके चलते भी हम लोग को बहुत सारे अप्स एंड डाउन्स यहाँ पे देखने को मिलने वाले हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग फोर्थ पॉइंट की बात करें, जो कि मैं कल के दिन एक वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था कि बाजार को कोई ना कोई गिरने के लिए एक्सक्यूज़ चाहिए, राइट। अभी ये एक्सक्यूज़ उतना बड़ा है कि नहीं वो तो वक्त ही बताएगा कि चाइना, आप सभी लोगों को पता है चाइना में भी बहुत ही ज़्यादा टेंशन है रिसेशन की अगर हम लोग बात करें, लॉकडाउन जैसी चीज़ें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है, right. And China manufacturing hub है, तो इसके चलते हम लोग को ज़रूर यहाँ पे क्या देखने को मिल सकता है कि बाकी दुनिया के बाजार के ऊपर भी यहाँ पे सप्लाई चेन जो रहती है ना दोस्तों वो स्लो डाउन हो जाती है अगर चाइना यहाँ पे किसी चीज़ में अटक जाता है तो। सो डेफिनेटली ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसके चलते पूरे बाजार का फोकस यहाँ पे रहने वाला है कि चाइना में यहाँ पे जो लॉकडाउन है वो कब यहाँ पे वापस रिलीज होने वाला है। देन दोस्तों अगर नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें बीओटी बैलेंस ऑफ ट्रेड, ये भी डेटा हम लोग को इसी हफ्ते यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। एंड इसी के चलते हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं जो ट्रेड डेफिसिट रहता है उससे रिलेटेड भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मिलने वाली है। सो बहुत सारा मतलब इस हफ्ते की अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स है जो कि बाजार को बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे बिजी रखने वाले हैं। सो इन सभी चीज़ों के ऊपर आप लोगों ने भी फोकस रखना चाहिए। देन अगर हम लोग बात करें एफ तो लगातार बिकवाली कर ही रहे हैं, इसमें अभी कोई नई बात यहाँ पे रही नहीं है, राइट। बट एक ही बात अच्छी है कि इतना लगातार बिकवाली करने के बावजूद डी ने हम कह सकते हैं एक अच्छी तरीके से बाजार को फिलहाल तो संभाला हुआ है। इंडियन मार्केट की मैं बात कर रहा हूँ, वरना अगर देखा गया तो तीन सवा तीन साढ़े तीन लाख करोड़ के आसपास बिकवाली होने के बावजूद मार्केट हार्डली 10 से 12 से 13 परसेंट ही गिरा है। सो डेफिनेटली हम लोग कह सकते हैं एफ अभी भी लगातार बिकवाली यहाँ पे कर रहे हैं। इसके चलते अगर हम लोग बात भी करें तो आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है हमारा जो रुपी है वो भी ज़्यादा वीक हो रहा है। जैसे मैंने कहा था कि ये 78 के ऊपर भी चला गया तो भी ताज्जुब की बात नहीं है। जिस वे से वो कंटिन्यू चीज़ें चल रही है, क्रूड ऑयल महंगा हो रहा है और ये फाइटिंग सब कुछ देखने को मिल रहा है, शायद से हम लोग 79 को भी क्रॉस कर सकते हैं, इतना यस हो सकता है, ऐसा पॉसिबिलिटी है यहाँ पे, अभी देख लेते हैं। अगर ऐसा हुआ तो डेफिनेटली हमारे रुपी के लिए वो बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं रहेगी। देन अगर हम लोग बात करें गोल्ड, गोल्ड तो फिलहाल फिफ्टी थ्री फाइव हंड्रेड के आसपास, मतलब फिफ्टी प्लस ही हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो जाते जाते एक काम कर लेते हैं, ऑप्शन चेन भी यहाँ पे देख लेते हैं। ऑप्शन चेन की अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट अगर सपोर्ट लेवल है तो ऑब्वियसली वो सोलह पे ही देखने को मिल रहा है, राइट। उसके पहले सोलह दो सौ के आसपास भी थोड़ा बहुत लेवल देखने को मिल रहा है, बट येस ये बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लेवल है सोलह की अगर मैं बात करूँ तो। एंड रेसिस्टेंस की अगर बात करूँ तो दोस्तों हर एक लेवल पे हम लोग को अच्छा खासा यहाँ पे रेसिस्टेंस लेवल देखने को यहाँ पे मिल रहा है, क्योंकि हर किसी को पता है मार्केट ऊपर जाना मुश्किल है यहाँ पे, तो जो कॉल राइटर रहते हैं वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरीके से इसमें कमाई करते हैं, तो वही चीज़ें देखने को मिल रही है। फिर भी अगर देखा गया तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ स्ट्रॉन्गेस्ट एकदम सोलह पाँच सौ, इस पर तो मतलब ब्रेक करना तो बहुत ही ज़्यादा टफ यहाँ पे होने वाला है। सो ये कुछ रेंज हम लोगों को फिलहाल तो देखने को मिल रहा है। जिस तरीके से मार्केट यहाँ पे चल रहा है फिलहाल हम लोग इतना ही कह सकते हैं कि सपोर्ट बचा कर चलना है, यही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड सबसे मेन अगर कोई लेवल है तो हर किसी को यहाँ पे पता है, जो मैं बहुत बार आपको दिखा चुका हूँ, एक साल का भी डेटा अगर आप ओपन करके देखोगे तो ये देखिए सोलह हज़ार के करीब अगर आप जाओगे, पंद्रह सात सौ आठ सौ के करीब, ये वाला लेवल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बीच में बाजार गिरा भी था, यहीं से जंप किया था, उसके बाद सेकंड टाइम भी यहीं पे जंप किया था, थर्ड टाइम पे भी यहीं पे जंप किया था। तो इसलिए सोलह हज़ार और उसके नीचे का फिफ्टीन सेवन हंड्रेड एट हंड्रेड अगर आप एक्जैक्टली चेक करोगे तो आपका जो लेवल है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ये लेवल टूट जाता है तो मार्केट फिर बहुत ही तेज़ी से हम लोग को नीचे आते हुए देखने को मिलेगा। फिर तो ट्रेडर ज़बरदस्त हैमरिंग करना यहाँ पे शुरू करेंगे, मतलब शॉर्ट करना शुरू करेंगे, कॉल राइट करना शुरू करेंगे, जिसके चलते और भी बाजार हम लोग को नीचे आते हुए देखने को मिल सकता है। सो ये ट्रेडिंग के माहौल है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे ऐसी चलती रहती है। बट अगर आप एक इन्वेस्टर हो तो इसका जो टेंशन है वो आप लोगों ने नहीं लेना होता है, आपने टेंशन लेना होता है अपने कंपनी के प्रति। अगर आपकी कंपनी अच्छी है, अच्छा बिजनेस कर रही है तो नो डाउट आगे जाके आपको अच्छे खासे रिटर्न मिलेंगे ही मिलेंगे। बाकी ये चीज़ें मार्केट में चलती रहती है। सो आशा करता हूँ जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे वो सारे कवर कर ले। वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।